Hello future officers, so at last RRB PO का एंड क्लरिकल का Notification आने ही वाला है। शॉर्ट नोटिस इसका आज रिलीज हो चुका है। सेवन्थ ऑफ जून से जैसा कि एक्सपेक्टेड था इसके एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो जाएंगे। अब यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट बात यह आती है कि क्या आपकी प्रिपरेशन है कि आप प्री और मेंस दोनों क्वालिफाई कर सको, क्योंकि सिर्फ प्रीलिम्स क्वालिफाई करने से काम चलेगा नहीं और आपका प्रीलिम्स भी ऐसे क्वालिफाई होगा नहीं, तो उसके लिए भी आपको स्पीड चाहिए, एक्यूरेसी चाहिए, अच्छे मार्क्स चाहिए। तो इन सभी फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए मेरी आप सभी को एक एडवाइस है, अभी से सीरियस होकर अपनी स्टडी पे लग जाओ। आठ घंटे, नौ घंटे, दस घंटे जितना आपको स्टडी करनी है कीजिए। डिस्ट्रैक्शंस को सबको बंद करो, अवॉइड करो और कंफर्ट जोन से बाहर निकल के एफर्ट करना है। ये वो दो महीने हैं जब आपकी प्रिपरेशन में जितना भी आप अपने आप को इम्प्रूव करोगे वो आपके हर एक एग्जाम में आपका काम आने वाला है। सो मेक श्योर कि इस अपॉर्चुनिटी को वेस्ट नहीं जाने देना। मैटर ये नहीं करता कि आप बिगिनर हो, मैटर ये नहीं करता कि आप रिपीटर हो, आप दो साल से तीन साल से एग्जाम दे रहे हो बट आपका प्री क्वालिफाई नहीं हुआ, ये सब मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आप कितना एफर्ट, कितनी मेहनत, डिसिप्लिन के साथ अभी कर सकते हो। जो भी हेल्प चाहिए होगी प्री और मेंस के रिगार्डिंग वो मेरे से पूछना, यूट्यूब में कमेंट सेक्शन में या फिर टेलीग्राम ग्रुप और चैनल दोनों आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आप मेरे से पूछ लेना। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अपनी प्रीलिम्स की प्रिपरेशन में इतना मत खो जाना कि मेंस के सारे सब्जेक्ट्स आप निगलेक्ट कर दो। उनको इग्नोर करना मतलब अपने सिलेक्शन किसी और को देना, क्योंकि मेंस में Current Affairs और इंग्लिश या फिर हिंदी जो भी सब्जेक्ट आप लोगे वो आपका सिलेक्शन डिसाइड करेगा। प्री और मेंस तो ऑलमोस्ट सभी बच्चों का एक लेवल पे होगा ही होगा। जितने बच्चे मेंस में आएंगे उनमें से लगभग 90% बच्चों का मैथ और रीजनिंग दोनों सेम लेवल पे होगा। लेकिन जो बाकी फैक्टर्स है, computer, Current Affairs and English या हिंदी, ये आपका सिलेक्शन डिसाइड करते हैं। एज वेल एज अभी की जो आपकी प्रिपरेशन होगी ये आपकी SBI PO, IBPS PO and सभी क्लरिकल एग्जाम्स में काम आने वाली है। अच्छे से मेहनत करो, पागलों की तरह जितना हो सकता है सब भूल जाओ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप में से जो बच्चे डिजर्विंग है, जो मेहनत कर सकते हैं, वो दोबारा से अगले साल रिपीट हो। इस साल अपने पेरेंट्स को प्राउड फील करवाओ, अपनी, अपने फ्यूचर को सिक्योर करो, सिलेक्शन लो और जल्द से जल्द जोमेटो करो मेरे लिए, सबके लिए। तो मिलेंगे जल्दी ही अगले सेशन में। अभी के लिए bye bye, take care and see you soon.